हेलो एवरीवन तो आज हम बात करेंगे UPL के बारे में। तो आज देख सकते हैं जैसे आप UPL बहुत ज़्यादा गिर गया है, ठीक है। तो इसका कारण क्या है गिरने का, और इसमें ये एक UPL में एक स्कैम का एंगल कैसे दिखा दिखाया जा रहा है और क्या हो क्या रहा है UPL में इतना गिर गया, क्योंकि आज देखा जाए तो निफ्टी फिफ्टी में भी सबसे ज़्यादा स्टॉक जो गिरा हुआ है वो यही है, ठीक है। तो बात ये है कि एक विसल ब्लोअर ने एलिगेशंस लगाए हैं UPL के प्रमोटर के ऊपर फॉर साइफन फंड्स, ठीक है। तो विसल ब्लोअर तो वो हो गया जैसे कंपनी का कोई एम्प्लॉय है, बड़ा एम्प्लॉय जिसको कंपनी के अंदर क्या चल रहा है पता है, ठीक है। अगर उसको कुछ गलत लगता है वो जाके अगर बाहर किसी बड़ी कंपनी को, मतलब कि बड़ी अथॉरिटीज़ को बता दे कि भाई ऐसे ऐसे कंपनी में गलत हो रहा है, ठीक है, तो वो हो गया हमारा विसल ब्लोअर, ठीक है। उसने एलिगेशंस लगाए हैं कि भाई ऐसे ऐसे कंपनी में गलत काम हो रहा है, साइफन फंड्स, अब साइफन फंड्स भी समझाता हूँ, ठीक है। विसल ब्लोअर तो ये हो गया, ठीक है। इसका नाम इसलिए छुपाया जाता है ताकि इसका कोई खतरा खुतरा ना हो, ठीक है। तो अगली बात ये है कि ये साइफन फंड्स मतलब मनी मनी गलत तरीके से लेना, ठीक है। देख सकते हैं ऐसे to dishonestly take money from an organisation और other supply and use for person for which is not intended, ठीक है। ये हो गया हमारा साइफन फंड्स का मतलब मतलब जिस जिस काम के लिए वो लिए गई वो मनी उसमें नहीं यूज़ करना, किसी और काम के लिए यूज़ करना, अपने यूज़ के लिए यूज़ करना, ठीक है। ये हो गया, ठीक है। विसल ब्लोअर का ये कहना है कि रिपोर्ट्स हैं ये, ठीक है। तो उसके कहना है कि जो UPL के प्रमोटर्स हैं, मतलब मेन जो बंदे ओनर वगैरह, उन पे ये साइफन फंड का केस उसने लगा दिया of money using shell companies, मतलब शेल कंपनी मतलब फेक कंपनीज, ठीक है। उनके साथ रेंटल डील्स की है, फेक कंपनी फेक है जिनके साथ ये डील्स की गई हैं, ठीक है। उसका ये कहना है, ठीक है। ये बहुत बड़ा एलिगेशन लगाया गया है उनके प्रमोटर के ऊपर, ठीक है। और और भी उसने कहा है कि फॉर शेल कंपनीज और भी बड़े इलीगल ट्रांजैक्शंस हुई हैं कंपनी के बीच में और शेल कंपनीज के फेक कंपनीज के बीच में, ठीक है। और और इसमें कुछ हो भी सकता है क्योंकि अभी जैसे हम देख सकते हैं सोलह अक्टूबर सोलह अक्टूबर 2020 में भी इनके जो हमारे एडिटर थे, ठीक है, जो ये हमारे एडिटर थे, उन्होंने रिज़ाइन किया था बिना कुछ बताए भाई क्यों कर रहे हैं कोई, उन्होंने कुछ बताने से मना कर दिया था, ठीक है। इसके चक्कर कुछ हो सकता है, रिलेट कर, हो, रिले, रिलेशन इसका कुछ हो सकता है। अब आगे इन्वेस्टिगेशन से ही पता लगेगा क्या हो सकता है, ठीक है। और बात आ जाती है उनकी मैनेजमेंट ने, उन्होंने तो कह दिया भाई ये कुछ नहीं है, ये सब बेबुनियाद है, ठीक है। क्योंकि इनका कहना है कि पहले भी हम पे दो हज़ार सतारह पे भी इन पे एक ऐसे ही एलिगेशंस लगे थे विसल ब्लोअर के द्वारा, जो बाद में क्लीन चिट दे दी गई थी कि ऐसा कुछ नहीं है कंपनी में, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। ये बात आ गई मैनेजमेंट की, और जो उनके प्रमोटर हैं उन्होंने शेरोफ ने ये कहा है, ठीक है। तो ये तो ये बात आ गई हमारी इनकी, ठीक है, इन्होंने ये सब कहा है, ठीक है।
ये बात आ गई हमारी, ठीक है। तो ये था इसमें UPL में हो क्या रहा है, ठीक है। ये बात थी इसके इतने ज़्यादा गिरने की आज, क्योंकि खबर आ गई कि ऐसे ऐसे एलिगेशंस लगे हैं तो ये शायद गिर गया, ठीक है। अगर ये सच हुआ है तो ये हमें इन्वेस्टिगेशन से ही पता लगेगा, क्योंकि पहले भी इस कंपनी में लगे हैं ऐसे विसल ब्लोअर वाली कंप्लेंट्स हुई हैं, पर वो बाद में क्लीन चिट दे दी गई थी कि ऐसा कुछ नहीं है कंपनी में, ठीक है। अब ये इसमें से शेयर निकालना, होल्ड करना, वो तो भाई इन्वेस्टिगेशन पहले होगी, फिर ही हम कुछ सोच सकते हैं कि क्या करना है। क्योंकि अभी देखिए, अभी जैसे चार सौ पे है, अगर एलिगेशन सही निकले तो बहुत नीचे जा सकता है, और नहीं अगर ठीक हुआ तो ऊपर जाएगा थोड़ा, ठीक है। तो ये बात थी आज इसके गिरने की और इस स्कैम का एंगल इसलिए क्योंकि स्कैम हो सकता है, पक्का भी नहीं, इन्वेस्टिगेशन से ही पता लगेगा अब क्या होता है आगे। देखते हैं, हम सब यही हैं, हमारे पास नेट भी है, सब देखेंगे हम क्या चल रहा है इस कंपनी में क्या नहीं, ठीक है। और अगली अगली वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.